Hey guys, this is Pratibha, welcome to the channel. आज मैं आप सबसे शेयर करूंगी aloo ke papad बनाने की रेसिपी। ये पापड़ बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगते हैं और आप इसे एक मह एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये देखिए, फ्राई करने के बाद ये पापड़ कितने बढ़िया लग रहे हैं और टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं aloo ke papad banane ki recipe. यहाँ पे मैंने आधा किलो आलूओं को बॉईल कर लिया था और उसे छील लिया है। एक चम्मच ज़ीरा लेंगे, एक चम्मच लाल कुटी हुई मिर्च है यानी कि चिली फ्लेक्स, और स्वाद अनुसार नमक लेंगे। सबसे पहले जो हमने आलू बॉयल कर, बॉईल करके रखे थे, इन्हें कद्दूकस की मदद से कद्दूकस कर लेंगे। आप इसे पोटैटो मैशर से भी मैश कर सकते हैं। मैं कद्दूकस से इसलिए कर रही हूँ क्योंकि इसमें एक भी गठान नहीं रहनी चाहिए, यानी गुठली नहीं रहनी चाहिए, नहीं तो पापड़ बनाने में थोड़ा सा दिक्कत होती है। तो आप इस तरीके से मैश कर लेंगे तो कद्दूकस कर लेंगे, उसके बाद आप मैश करेंगे तो काफ़ी अच्छे पापड़ बनकर तैयार होते हैं। तो अब मैं इसे सारे आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया और अब इसे हाथों की मदद से अच्छे से मसल लेंगे ताकि कोई गठान अगर बचा हो तो वो भी मैश हो जाए अच्छे से। तो यहाँ पे मैंने सभी आलूओं को अच्छे से मैश कर लिया है। ये देखिए, एक मिनट तक इसे अच्छे से मैश कर लेना है। और अब हम इसमें मिला देंगे मसाले। तो सबसे पहले इसमें मैं डाल दूंगी वन टेबलस्पून जीरा, वन टेबलस्पून चिली फ्लेक्स यानी लाल मिर्च और स्वाद अनुसार नमक। हाथों को थोड़ा सा तेल से ग्रीस करेंगे ताकि आलू जो है हाथों में ज़्यादा चिपके ना, और अच्छे से इसे सारे मसालों को आलूओं में मिक्स कर लेंगे और इसका एक डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, आ, मसाला, आलू का मसाला जो है बनकर तैयार हो गया है। और अब हम बना लेते हैं पापड़। तो पापड़ बनाने के लिए सबसे पहले हम इनकी छोटी-छोटी लोई बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो डो में से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, एक छोटे नींबू साइज़ जितना, और इस तरीके से बॉल का शेप देंगे और उसे फ्लैट कर लेंगे। ये देखिए, और इसे रख लेंगे एक प्लेट में अलग। इसी तरीके से सारे लोई को हम बनाकर तैयार कर लेंगे। डो में से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसकी लोई बनाकर साइड में रख लेंगे। लोई बनाकर रखने से पापड़ जो है आसानी से बन जाता है। आ, मतलब बार-बार आपको लोई बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप फटाफट से एक लोई उठाइए और पापड़ बनाना शुरू कर दीजिए। इसलिए हम पहले से ही लोई बनाकर रख लेंगे। तो सारी लोई तैयार हो गई है। अब मैं इस तरीके की एक शीट ली है, मैंने प्लास्टिक शीट ली है, उस पर पापड़ बनाएंगे। और साड़ी वाली जो पन्नी आती है ना, उस तरीके की भी मैंने एक पन्नी ले ली है ताकि हम इस पर तेल लगा के पापड़ को आसानी से बना सकें। तो एक लोई रखेंगे जिस पे हम पापड़ बनाएँगे उस शीट के ऊपर मैंने एक लोई रखी है और जो एक इस तरीके की मैंने प्लास्टिक की पॉलीथीन ली है, इसमें हम तेल लगाएँगे और तेल वाली, तेल वाले साइड को हम लोई के ऊपर रखेंगे और इस तरीके की कोई भी एक फ्लैट आप प्लेट या कटोरी ले लीजिए और हल्का सा प्रेशर देते हुए इसे दबा दीजिए। तो देखिए बिना किसी मेहनत के, बिना किसी झंझट के फटाफट से पापड़ बनकर तैयार हो गया है और इसका शेप गोल आया है। तो इसी तरीके से हम सभी पापड़ को बना लेंगे। शीट के ऊपर एक लोई रखेंगे और एक बार अगर आपने तेल लगा लिया है पॉलीथिन में तो तीन से चार पापड़ आसानी से बन जाते हैं। तेल वाली साइड को हम लोई के ऊपर रखेंगे और इस तरीके की प्लेट से हल्का सा प्रेशर देते हुए पापड़ को बना लेंगे और धीरे से इसे निकाल लेंगे। तो ये देखिए दूसरा पापड़ भी बनकर तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम सभी पापड़ को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो लोई रखेंगे, तेल वाले साइड को हम लोई के ऊपर रखेंगे और प्लेट से इसे हल्का सा प्रेशर देते हुए दबा देंगे। तो इसी तरीके से सभी पापड़ को हम बना लेंगे। तो आधे किलो आलू में एक थर्टी वन पापड़ बनकर तैयार हो जाए, तीस से इकतीस पापड़ बनकर आराम से तैयार हो जाएँगे मीडियम साइज़ के। अगर आप इसे छोटे साइज़ में बनाना चाहते हैं तो इससे डबल पापड़ भी बन सकते हैं, यानी पचास पापड़ आराम से आधा किलो आलू में बन सकते हैं। तो ये मीडियम साइज़ के हैं इसलिए तीस से इकतीस पापड़ बने हैं। अगर आप और छोटी लोई बनाएंगे और छोटे पापड़ चाहते हैं तो पचास पापड़ आधा किलो आलू से आराम से बन जाएंगे। तो ये देखिए सभी पापड़ को मैंने बना लिया है और इसे धूप में सूखने के लिए रख दिया था। दो दिन बाद ये पापड़ जो हैं बहुत अच्छे से सूख गए हैं, आप देख सकते हैं। ये देखिए, तो अब आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं एयरटाइट डिब्बे में एक साल तक। तो मैं इसे फ्राई करके भी दिखाती हूँ आपको। गैस पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई थी, तेल गरम किया और देखिए मीडियम फ्लेम में इसे हमें फ्राई कर लेना है। हाई फ्लेम में नहीं करेंगे, मीडियम फ्लेम में करना है। और ये देखिए पापड़ बनकर तैयार हो गए। लग रहे हैं ना बहुत ही बढ़िया, जितने अच्छे देखने में लग रहे हैं खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं क्योंकि ये आलू से बने हैं। और बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि मैं नए वीडियोस डालूँ तो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। और इसे आप एक साल तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। साथ ही साथ बीच-बीच में साल में एक से दो बार आप धूप इसे दिखा दीजिए ताकि पापड़ जो है ख़राब ना हो। और ये देखिए तोड़ के भी मैं दिखा रही हूँ। तो।